न्यूज वाल इंडिया देख रहे हैं आप आपके साथ मेहू काजो नरायन श्रिवात करेंगे खबरों की और पहली खबर शावस्ति से जोहाँ लोग सभा में पांच बढ़े तक कल चुनाब प्रचार थम गया यहाँ पर छटे चरण के 25 मई को मदान होना है जिसको लेकर शावस्ति लोग सभा में चुनाब प्रचार पूरी तरीके से कल रुग गया इसको देखते वेश शावस्ति जनपत की 62 किलोमीटर के अंतरास्टे भारत नेपाल सीमा को बहातर घंटे के लिए पूरी तरह से सील कर दिया गया वही सक्षल चुनाव संपन कराने के लिए पूलिस सदिक्षा घंश्यामच और रसिया के साथ डियाम कृतिका शर्मा ने अधिकारियों को ब्रीव किया साथी आरजक तत्वों पर निगरानी करने की साथी निश्पक्ष और शकुसल मदान संपन कराने की निर्देश दिये कासगंच में मासूम को साप में रस लिया परिजनों ने मासूम को इलाज के लिए बढ़ती कराया डॉक्टर ने मासूम कुम्रति घोशित कर दिया अपने घर के बाहर बच्चों के साथ के लरादा च्छे साल का मासूम अभिनव बच्चे के मौध से परिजनों में कोराम है परिजनों करोरो कर बुरहाल है कास गंजले के थाना सिर्फ़ दूरा शिट के पहलोई गाहों का मामला प्रतापगर के पठ्चे विधान सबाई शिट में गरिवन्त्रिया मिश्शा का आगमन हुआ मंच पर पहुंचकर कारक्टर में मौजबत भारी जंसभा को गरे मंतरी अमिशाह ने संबोधित किया वही लोगों को संबोधित करते वे पक्षपर जम कर हमला बुला आपको बता दें कि उन्होंने संबोधित करते वे लोगों को मोदी जी ने गरीबों के लिए फ्री राशन यानि की जो के इंदू सत्रकार के पर दिया है वो गिनाई है खेट का पैसो उनके फसल का भीमा रोजगार देने का काम किया उनका कहना है कि मोदी जी ने प्रतापगुल के मैडिकल कॉलिज के साथ सरको का जौल भी बिच्वाया है लोगों को घर गर तक नल से जल पहुंचाने का काम किया है लागों बाबा और अभीमेस है और कुछियों तरीट चायवाले का मेड़ा मुहरें लगों की पसंद कॉन है बाई फ्रियागराज में सांसेद अफजाल अंसाली की सजा के मामले मिलावाद हाइकोर्ट में गुर्वार को सराजी सरकार की बहस पूरी हो गई कोर्ट ने अगली सुनवाई के लिए सुमवार 27 मैं की तिति निर्धारित किये संदर्ब में इलहाबाद हाई कोर्ट के वरिश अधिवक्ता अजेश श्रिवास्तव ने बताया कि न्याय मूर्टी संजेश सिंग के कोर्ट में सरकार के पक्ष की तरफ से शाष के अधिवक्ताओं ने पक्ष रखा इस केस में अन्य पक्ष प्यूश राय के अधिवक्ताओं ने भी मितक पिता के डाटने और प्रीमिका के साथ रहने से इंकार पर शक्स ने आत्मगाती कदम उठा लिया कुदकुछी की सूच्टा पर पहुंचे पुलिस ने मितक को कबजे में लिया है कानपूर के नवाब गर्श थाना शेत्र के अंतरगत गंगा किनारे एक युवक का शम मिलतें की घटना का पुलिस ने खुलासा कर दिया है आपसे रंजिश की चलती युवक की हत्या की गई थी दरसल आपको बता दे कि कानपूर के नबाब गुर्ट थानश्यत्र के अंतरगत 17 मई दोहजार चौबिस को गंगा बैराज कर्ट्री में गंगा किनारिक शर्फ तैरतावा दिखाय दिया था पुलिस की जार्चम पता चला कि युवक बिट्टू थानश्यत्र का रहने वाला है जिसका राम सुरेंद्र है और दो मई से घर से लापता था इस प्रक्रण मिर्टक के भाई सुझीत की तैरीर के अधार पर मुकदमा पंजुकृत कारवाई करते वे घटना में शामिल एच्चो नवाबकच के मित्रत में एक एडिशनल एच्चो के और एक टीम सर्विलांस की टीम लगाई गई इसमें मोबाईल की लोकेशन और साथी साथ जो है कुछ जो मौकिक साथ मृतक को उसी के गाओं के गत्ति ने जो छोड़ा था गंदा तक पर उससे भी पूश्टा की गई और जो नामित तीन अभ्यूक्त थे उनसे भी गहांता से पूचताच की गई और इसके बाद जो है इसमें कनहिया नाम का अभ्यूक्त प्रकास में आया कनहिया को गिरफतार किया गया उसने अपना जुर्म स्विकार किया है और उसके कबजे से मोबाईल फोन के हाथ और पर म्रतक के माधे गए थे वो फोटो भी प्राप्ट हुआ है यह पूरा माबला कानपूर से सामने आया जहां अपने को पत्रकार बताने वाला श्याम गोपाल शुकला उर्फ संजे शुकला के ओपर उनकी मा और बहने आरूप लगाते हैं कि उनका बेटा अकसर दोनों को भधी भधी गालिया देने के साथ जान से मारने की धमकी देता है जिसको लेकर पिडित ने कानपूर प्रसलब में एक प्रसवारता करते हुए बेबस मा और बहन ने अपने जीवन को बचाने की गुहार कानपूर पुलिस से लगाई है मा शुंकुतरा देवी ने बता है कि उनके पती की मृत्यू होने के बाद 2009 में बेटे की शादी दुमधाम से की गई थी लेकिन शादी के बाद से लड़के की प्रतारणा से तंग आकर उसे अपने घर चल चल समपती से बिदखल किया हुआ है जिसके सुशना अगवार के माधियम से 2414 में करवा दी ग अपने बेटी के किलाव मुकदमा दर्ज भी करा है लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई है फिलाहल प्रेसवारता कर नियाय की गुखार यहां पर बुरिस से लगाई है गोपाल शुकला उर्फ सनिजय शुकला आए दिन परिशान करता है मेरे भाई को इससा दे दिया है तब भी वह आके परिशान करता है और कहता है मैं अपनी दूसरी पत्नी के साथ रहूँगा मेरी मा ने 15 साल पहले उसकी शादी करा दी थी उससे जहिज प्रसा का मुकदमा चल रहा है जिसमें ये मुल्जीम है और इन्होंने अपनी जमानत नहीं कराई है और दूसरी पत्नी के साथ ये रहना चाहते हैं और 10 साल पहले ही हमारे घर से निकल चुके हैं मेरी मा की जिम्मेदारी ना उठानी पड़े इनको खाना ना देना पड़े इनको शारी ना दे पीच होगा मदान स्पी 121 सम्वेदन चिल बूतों पर पैलामिक्ट्री के साथ पीएसे के जवानों की तनाती की गई है भाग मेपाल सीमा पर चौकसी बढ़ाकर स्पी के साथ मिलकर जॉइन कष्ट की जा रही है 24 मई को सुरक्षा घेरे मदान कर्मियों उनके बूत तक पहुंचा दिया जाएगा शांतिपूर महौल में मदान करने के लिए सभी तैयारिया पूरी है स्पीकेशव कुमान ने सभी नागरिकों से मदान करने की अपील भी की है श्रावस्ती लोकसभा सीट पर 25 तारिकों मदान होना है श्रावस्ती लोकसभा सीट के अंतरगर बलरामपूर जनपत के तीन विधान सभा आते हैं इन तीनों विधान सभाओं पर जो चुनाव होना है इसके अलावा जन्पत बलरामपुर में गैसडी जो विधानसभा की सीट है उस पे उप्चुनाव होना है इन दोनों चुनावों को जो हमारे लोकसभा का चुनाव है तीन विधानसभा चेतरों में और एक उप्चुनाव है इसको लेकर पुलिस की पूरी तरह से डिप्लाइमेंट कर ली गई है इसमें जो हमारे हैं 709 सेंटर्स हैं और 1260 मद्दे इस्थल अर्थाद बूथ हैं इन सभी पे खबरकाजी पूर से जहां बीजोपी प्रतियाशी पारसनाथ रायजी ने बयान दिया अपने बयान ये बुल्डोजर की जरुवत पर बीजोपी थोड़ी प्रतियाशी ने बड़ा दावा किया है माफियाओं पर बुल्डोजर की कारवाई पर बोलते भी पारसनाथ राये ने कहा कि उनकी बाहे बहुत लंभी है इसलिए बुल्डोजर जरुरी था तो जब नियायलो ने हाँद उठा दिया नियाधी शुट्या लेकर जाने लिए लंभी लंभी तारीखे पढ़ने लिए और भैसला देने से दम नियाधी इनकार करने लगे नम्बी लम्बी तारीखी लेकर। लम्बी लम्बी टेप लेकर। समय भी बताले ना उनके लिए आसान है। उनकी बाहं अतुह यह दें leading क्रांस्ति कह सकते हैं किसी को पराथ कर सकते हैं। जित्रों अतक बुल्डो ज़िये जरूरी था जरूरी था ताकि तदकाल दबा हो जाए फिर सोचने कभी मौका दमी नहीं अब भाजपा की बेचेनी का हम क्या एलाज करें उसका इलाज मानने उम्परकास सिंग से पूछे जाका उम्परकास राजभर जी से पूछे उनकी वजह से मिल गई कि हमारे जिला के निर्वाचन अधिकारी की किरपा से मिल गई कि जो निर्वाचन आयोग का कानून है उस कानून के मताबिक मिल गई यह आप इसकी चान मिल कर ली देखें इंडिया गड़ बंधन से वो खुद डर चुके हैं तो वो सारी उलूल जूलूल बाते हम वही समझते हैं कि अब जो परिवार में किसी बच्चे को गुखार हो जाता है और एक सो चार के बाद बगबग करता है वही इस्थिती उनकी हो गई है दो वाईकों की जबरदस टक कर हो गई हाथ से बच्चार की मौत महिला से दो लोगों की हालत गंबीर घटना की सूशा पर पहुँची सोजी जोज़ुजौर अलका तोमा ने ततकाल सभी खायलो को मेडिकल कॉलेज में भर्ति कराया डॉक्टर ने दो बच्चों को मित्गोशित कर दिया जिससे कुल मिलाकर संख्या वृत्कों की चार हो गई है एक बैक पर सवार गाउं गुमानपुर निवासी महावीर उनके मासुम दो बेटों की दर्दनाक मौत हो गई पत्नी की हालत गंबीर है मुखेवंत्रे के आदेश के बाद भी एटा में नहीं रुक रही ट्रैक्टर ट्रॉली से यात्रा हुआ हाद्चा थाना जैत्रा शेत्र के दरी अगंज रोड नगला भरसिंग के पास तेज रफ्तार सवारी से भरा ट्रैक्टर ट्रॉली कई राउंड पलट कर सीधी हो गई ट्राली में बैट्री आदर दिन से जादर सवारी अरहीं हो गई एक महिला के मौत हो गई ट्रैक्टर ट्रॉली इसे सवार होकर ये लोग गंगा पार जा रहे थे जैसे ही जैत्रा थानश्चेत्र के नगला भरसिंग के पास पहुँचे आचानक तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली बेकाबू होकर काई राउंड पर लटकर सीधी हुई आचसे के बाद गटना स्थल पर चिक पकार मज गई मौके पर थाना जैत्रा पूलिस पहुची शब को कबजे में लेकर कोस मार्टम के लिए भीज दिया वोई घायलो को सीएसी जैत्राप में भीजा गया है फतेपुर जिले में सतरकोतवाली शित्र के एक महले में जेट ने घर में घुसकर शिर्ख़ानी की महिला ने विरौत किया तो उसके साथ जेट जेट जेटानी से तो उसका बीटा और बीटी ने मारटी तकी महिला ने आरुप लगा है कि थानवी शिकाष़ाती पत्र दिया अगर सिखायत करोगे तो जान से मारेंगे घर से निकाल देंगे अब क्या मांग कर रही है आप मांग ये कर रहे हमको इंसाथ चाहिए क्या एक अकेली और दिंगी नहीं बिता सकती कि टैन के गोदाम में बीशन आग लग गई आग लगने से हुआ भारी भरकम नुकसान मौके पर नहीं पहुँचे दमकल गाड़ी ग्रामलों के मेनस से आग पर काबू पाए गया देरात दमकल की गाड़ी पहुँचे थी रुपडिया थानश्य तंतरगर्थ ग्रामसवा सुजौली का प्यूरा मामला बाबागन चौकी इंचार्ज पहुँचे अपने दलबल के साथ बल्रामपूर के हराया, पच्पीडवा और जरवात शेत्र से लगने वाली मैतुपुण भारत निपाल सीमा के सभी प्रमुख रास्तों और पक्रण्डियों पर शश्चेत्र सीमा बल और पुलिस बल आने जाने वाले वाहनों के लगाता चेकिंग कर रहे हैं डॉगस का द्वारा भी चेकिंग की जा रही है, पुलिस दिश्चा के शिप कुमार ने बताया कि पुलिस बल और तिश्चानिक बल निदें चेकिंग अभ्यान चलाकर सगन दृस्ट्री बनाये हुए है, चुनाव के दिश्चिकत सुरक्षा बलो की पूरी तैनाती करते ग मिलकर जॉइंट पेट्रोलिंग की जा रही है, सीसी टेवी के माध्यम से निग्रानी बढ़ा दी गई है, पूरे चुनावी प्रक्रिया के अंतरगत जो भी फोर्स का डिप्लाइमेंट है, फोर्स का प्रबंदन है, पूरी तरीके से कर लिया गया है, इसके अलावा लावा मैं आपके माध्यम से बलरामपुर के समाने पनागरिकों से अपील करना चाहूँगा, कि अपने मद्दान के अधिकार आधा दरजन बदमाशों ने लूट के दुरान यह सौमी के पीट पीट कर मौत के खार टुतारा, यह सौमी के पिटाई से हुई मौन, लगदी और पिटानल का रिडिक्षन किया, स्लाम रगर ठानश्यत्र के गाउं अलेपुर की मडिया का यह पुरा मादला हम कॉलेज जा रहे थे, पेपर देने के लिए अकेले थे, तो उसने अकेला पाके हमारे साथ बत्तमी जी की, मार पीट भी की, और हमारा गला भी दवा रहा था, जान से मानने की धमकी दे रहा था किस कॉलेज जा रहे हैं? सिरी राम धम, कॉलेज माउरानिपूर में, माउरानिपूर थाने में, क्या कारवाई हैं? जी, सर बोला किस पे कारवाई करेंगे, आगे लोग सबच राव को लेकर इंडिया गडबंदन के पतियाशी संदर प्रसाद के लिए समाधवादी पार्टी के वरिश ने इता रमनक्षत्र यादव जनता के वी जा रहे हैं और जनता जनादर से अपील कर रहे हैं कि आप लोग इंडिया गडबंदन के सरकार मनाईए, तबी तो नौजवानों को नौकरी बज़र्गों को सम्वान अच्छी सिक्षा के विवस्ता मिलेगी मीडिया से बाक्चीत पे सपानेता रमनक्षत्र यादव ने बताया कि देश में इंडिया गडबंदन के लहा चल रही है, लोग उत्साहित हैं अगर इंडिया गडबंदनी की सरकार बनती है, तो देश के नौजवाने को नौकरी खटा-खट में ले लिए आप इंडिया गणदधन से प्रत्यासिक के लिए जनता के बीज जा रहा हैं। तो तुरंत ये बता रही है मोदी की सरकार की बिदाई तय है और इंडिया गठ बंधन की सरकार आने वाली है ये सरकार जा चुकी है और राहुल और अखलेश की जोड़ी मोदी के हंकार के तोड़ी और इस बार राहुल का अखलेश यादो का तेजस्वी यादो का आम आदमी पाल्टी का इंडिया गठबंधन इस बार शरकार बनाएगा और इस देश के युवाओं को नोकरी मिलेगी, नोजवानों को रोजगार मिलेगा, देश तरक्की की रहों पर आगे जाएगा. और इसे के साथ खिलाल कबरों में इतना ही आपने रही है न्यूजवाल इंडिया के साथ.